Good evening friends and my dear students, welcome to our channel, मैं राजन मंडलोय आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और ऐसे आसा रखता हूँ कि आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे और हमारा जो चैनल है वो आपके लिए helpful है कि आपकी मदद कर रहा होगा तो जिसा कि आप सभी जानते हैं कि हम समीदा सिक्षक वर के तीन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें हम हिंदी, इंग्लिश को कवर कर रहे हैं जिनकी हमने प्लैलिस्ट अलग से बना दी है, डेली वीडियो आपके पास पहुँच रहे हैं दूसरा, अभी जो कक्षा नवी से लगा कर कक्षा बारवी तक की एक्जाम चल रही है तो उसके लिए भी हम डेली वीडियो अपलोड करा रहे हैं और हर पेपर को एनलिसिस कर रहे हैं तो अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, कलीक्स जो भी आपके कॉंटेक्ट में हैं सभी के पास हमारे इस चैनल को सेहर जरूर कीजिएगा ताकि उनको भी फाइदा हो सके अब डेली रोजाना की तरह जो हम हिंदी के 10 कुश्चन आपके लिए लेकर आए हैं प्रिविएश पीबी द्वारा जो एक्जाम होई थी लास्ट इयर समीदा सिक्षक वरगे एक वरगे दो में किस प्रकार की हिंदी पूछी गई थी उसको हम कवर कर रहे हैं तो आज हमने टोपिक लिया है जो ग्रेट फरस्ट मिन्स वरगे एक में उर्दू का पेपर हुआ था लास्ट इयर उसमें 10 नंबर की हिंदी पूछी गई थी तो ये 11 फरवरी के दिन पेपर हुआ था 11 फरवरी 2019 को दो पेपर वाली सिप्ट में तो देखते हैं इसमें किस प्रकार की हिंदी पूछी गई थी इन क्वेस्ट को आप नोड भी करते जाएगा इससे आपको हेल पर यह मिलेगी कि इसमें टाइम पर आप इनको रिवाईज कर सकते हैं दूसरा यह है कि एगई बी क्वेस्ट को रिपीड भी करता है ही न तो रिपीड करना से हुजा उसी उनका जो मेटर था उस मेटर से क्वेश्चन उठा ले तो आपको बहुत फाइदा हो जाएगा इससे ना चलिए अब ज्यादा टाइम विएस्ट ना करते हैं आज के वीडियो के सुरुवात करते हैं पहला है पुरोहित में उपसर्ग क्या है उपसर्ग किसा कहते हैं जो वाक्य की सुरू में लगता है तो इसका जो रूट वर्ड है वो है रोहित क्या है रोहित है अब इसमें पुरह जोड दिया है उन्होंने ना तो पुरोहित हो गया तो इसका जो उपतर होगा वो होगा पूछ रहा है हो ठीक है सीनोनीम इंगलिस में पूछते हैं और हिंदी में पूछते हैं तो जरना जरने का वीवर रसना केतू या उत्स तो उत्स जो है इसका एंसर होगा उपसिन नमबर फॉर्ड कुशन नमबर थर्ड है दो पेहर के बाद का समय कहलाता है तो उसको देखे निशिद, पूर्वाहन, मध्यान और अप्रहन तो दो पेहर के बाद का जिसे इंगलिस में होता है कि पी एम और एम होता है शिवरेकार से हिंदी में होता है तो दो पेहर के बाद का जो समय होता है उसको अप्रहन कहते है उपसिन नमबर फॉर इसका सही रहेगा नेक्स्ट पढ़ना है क्यों क्योंकि हमारी हमारा प्रयास यह है कि हम 120 से 130 के बीच पर नंबर लेका है मैं तब 120 प्लस या 130 प्लस मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि आप सिर्फ 120 से 130 ही लेके आओ इसके उपर हमें नंबर लाना है तो बहुत अच्छे से डीपली पढ़ना होगा तो आगामी का देखे गाठ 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 या गद इसका जो एंसर होगा वो फोर होगा ठीक है दोस्तों अपसट मेर 4 गद भक्ती रस का स्थाइब्हाव क्या है एक स्थाइब्हाव से जब्मांदित क्वेशिर पूछा यह जाता है तो आप जितने वीरासे उन सारे रस के इस् तो ये चार उप्सन दिये गए है इन में से उप्सन नमबर टू है वी प्लस आ प्लस क्रधातू प्लस लेट प्रत्य ये इसका एंसर सही रहेगा कोशन नमबर सेवन है नीचे दिये विकल्पों में से सतो गुण का सुद्ध रूप कौन सा है तो ये चार उप्सन दिये गए इन चार उप्सन में से सतो गुण मतलब उप्सन नमबर फूर जो है इसका एंसर सही रहेगा ठीक है दोस्तों उप्सन नमबर एट है नीचे दिये गए वाक्यों में से कर्म वाच्ची वाला वाक्य कौन सा है देखे कर्म वाच्चे न मेरे द्वारा लिखा गया मैं पत्र लिखता हूँ मैं पत्र नहीं लिख सका इसमें से कोई नहीं तो पत्र मेरे द्वारा लिखा गया अब कर्म वाच्चे क्या है जिसमें object, main, object, verb और subject ये फार्मूला हो मींस इसको हम कहते हैं पेसी वोई सेंटेंस, ठीक है तो पेसी वोईस को कहते हैं कर्म वाच्ची, हम इंगलेस में भी हम पढ़ते हैं, पेसी वोईस, पेसी वोईस, पेसी वोईस में कहा रहता है कि object, subject का कारी करती है, तो क्या है, पत्र मेरे द्वारा लिखा गया, तो option number first इसका सही रहेगा, नाइन्थ question है, तीन बेर खाती थी वो, तीन बेर खाती है, में कौन सा लंकार है, स्लेस, यमक, माफिज़ा से, स्लेस, रूपक, यमक और अनुकास, तो इसमें यमक अलंकार है, ना, question number 10 है, आज के वीडियो का last question है, अगर-मगर करना इस मुहावरे का आर्थ निलिखित उकल्पों में से कुन सा है, तो बहाने बनाना, बुद्धी नस्ट हो जाना, मनो कमना पूर्ण होना, चला जाना, तो option number first इसका सही answer हैगा, अगर-मगर करना मतलब बहाने बनाना, तो हम से ही वीडियो आपके लिए continue करेंगे, और अभी एक दो दिन, ये चार दिन बाद, मतलब यूं मान लिजिए कि मार्च के first week से हम आपके question बढ़ा देंगे है ना, और वो जो paragraph वाला आता है, जैसे कि एक paragraph दिया जाएगा, और उस paragraph को पढ़कर नीचे दिये गए, प्रस्नों के उत्तर देना है, तो वो अभी हमें start करेंगे ना, और उसमें 30 number के ही question, हू बहू, जिस प्रकार PEB question या paper बनाता है, वेसा ही हम आपके लिए लेकर आएगे ना, तो don't worry, अपना ध्यान रखिया, अच्छे से बढ़ाई कीजिए, और thank you for watching, और हमारे इस channel को share और subscribe करना ना दो ले,